सब्सक्राइब करो मेरे चैनल को और दबाओ घंटे को ताकि आपको सबसे पहले मेरा वीडियो देखने को मिले।
Hey guys, this is Vinay, welcome to my channel. तो चलो आज बात करते हैं कि मेरी फ़्लाइट जर्नी, मतलब हम दोनों गए थे ना फ़्लाइट पे, बहुत लोगों को पता होगा। तो जितने लोग देख चुके हैं उनको क्वेश्चन था, सभी को क्वेश्चन था कि कैसे जाते हैं, कितना खर्चा होता है, क्या क्या बुक करना पड़ता है, कहाँ से बुक होता है, कितना बजट था। तो फिलहाल यार मतलब बजट के मामले में ना कम से कम तिरपन हज़ार रुपये खर्चा हुए हैं, तिरपन से पचपन हज़ार, मतलब शॉपिंग वगैरह मिला लोगे तो पचपन हज़ार रुपये खर्चा हुआ है। देखो सबसे पहले तो आप लोगों को फ्लैशबैक में दिखाएंगे कि क्या क्या कहाँ कहाँ क्या लगता है, कैसे फ्लाइट में टिकट ट्रैवल करते हो और कैसे पुरी का खर्चा कितना है, ठीक है। क्योंकि Raigarh से हम लोग गए थे पुरी, और बहुत लोगों का क्वेश्चन था कि भैया कमेंट कर रहे हैं Raigarh में एयरपोर्ट कहाँ पे है। टाइटल पढ़ो अच्छे से, मैंने लिखा है Raigarh To Puri का सफ़र, और डायरेक्ट फ्लाइट पुरी भी नहीं जाता है, ठीक है। तो पहली बात, हम Raigarh से गरगोड़ा से पुरी तक का सफ़र दिखाए हैं, जो कि पार्ट वन पार्ट टू करके पार्ट आठ में है, आठ एपिसोड में है, ठीक है। तो पहले एपिसोड में दिखाया हूँ कि हम लोग कैसे Raigarh से गए हैं Jharsuguda से भुवनेश्वर तक का एक दिन का सफ़र, ठीक है, डे वन। तो उसमें क्या हो गया, हम लोग सफ़र किए थे Raigarh से, मतलब घरगोड़ा, मेरे घर से बिछिनारा से घरगोड़ा, घरगोड़ा से Raigarh, Raigarh से Jharsuguda, फिर भुवनेश्वर, एक दिन का सफ़र, ठीक है। तो सबसे पहली बात कि आप लोग फ़्लाइट कैसे बुक करते हो। तो देखो फ़्लाइट का खर्चा कैसा है आप लोग को बताता हूँ कि सबसे पहले देखो, अगर आप एक महीने बुक करते हो तो Jharsuguda से भुवनेश्वर तक का फ़्लाइट है मुश्किल से पंद्रह सौ रुपये, पंद्रह सौ रुपये में बुक हो जाएगा। और उससे पहले आप Raigarh से Jharsuguda जाने के लिए आपको मुश्किल से सौ या डेढ़ सौ रुपये लगते हैं ट्रेन के, डेढ़ दो सौ में आप पहुंच जाओगे Jharsuguda, फिर वहाँ से पंद्रह सौ की फ़्लाइट करना, वहाँ से भुवनेश्वर, भुवनेश्वर घूमने के बाद में पुरी पहुँच जाना, ठीक है। तो Flight टिकट तीन तरह का पड़ता है, मतलब अगर आप एक महीने पहले करोगे तो आपको पंद्रह सौ रुपये है फ़्लाइट का टिकट, और अगर आप मुश्किल से बीस दिन बचे हैं, पच्चीस दिन बचे हैं तो आपको पड़ते हैं अट्ठारह सौ रुपये, और मुश्किल से बचे होंगे दस दिन या फिर ऐसा कुछ बचा होगा तो आपको पड़ता है तेईस सौ रुपये, मतलब प्राइस डिफरेंस है, ठीक है। उसके अलावा भी अगर अगर कल जाना है, कल फ्लाइट चढ़ना है, कल ही पुरी जाने का प्लान है, अचानक से बन गया या फिर एक दिन पहले दो दिन पहले बन गया प्लान, तो आपको पड़ेगा कम से कम पाँच या छः हज़ार रुपये। बहुत लोग बोलोगे कि ऐसा नहीं होता है, कभी जाके देखना, ठीक है। तो वहाँ पे वही रहता है, अगर एक महीने पहले बुक करते हो तो पंद्रह सौ तक रहता है, उसके बाद में आपको अठारह सौ पड़ता है, और दस पंद्रह दिन बचा हुआ है तो आपको पड़ता है तेईस सौ रुपये, और दो दिन बचा हुआ है तो आपको जाहिर सी बात है आपको पाँच या छः हज़ार रुपये लगेगा Jharsuguda से भुवनेश्वर। और बोलोगे कि बहुत महंगा है भैया, तो महंगा नहीं है यार, मतलब फ़्लाइट का एक्सपीरियंस मिलेगा, ऊपर से इतना अच्छा, ऊपर से देखोगे बादलों का नज़ारा, अलग ही लेवल का स्वैग रहता है। तो अब क्वेश्चन आता है कि आप बुक कहाँ से करते हो, तो प्रमोट नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मैंने बुक किया था बुक माई शो से। आप खोलना बुक माई शो का ऐप, जहाँ से आप फ्लाइट का टिकट बुक कर सकते हो। होटल का भी होता है, बाकी जगह का भी होता है, लेकिन आप करना फ्लाइट का टिकट, ठीक है। वहाँ से आप सर्च कर सकते हो सिंपल सा Jharsuguda To Bhubaneswar flight ticket दिखा देगा, आप जाके वहाँ से बुक कर सकते हो। और टिकट का पर्चा निकल जाता है, आप पर्चा मोबाइल में भी दिखाओगे तो भी चल जाता है। और दूसरा ऑप्शन है आप उसको निकलवा लेना प्रिंट आउट और जाके वहाँ पे एयरपोर्ट में दिखा सकते हो, ठीक है। और अगर किसी से करवा रहे हो, किसी दुकान में अगर फॉर्म भरवा रहे हो, खुद भी कर रहे हो, तो उसमें एक ऑप्शन आता है चेक इन का। तो उसके लिए आपको ना एक वेबसाइट में जाना पड़ता है जिस फ्लाइट का नाम रहता है ना, जैसे थे एलायंस में, मतलब एलियंस ऐसा कुछ नाम है फ्लाइट का, तो एलियंस डॉट कॉम खोलना, वहाँ पे चेक इन का ऑप्शन आता है। चेक इन में अपना आईडी नंबर डालना रहता है, मतलब टिकट का आईडी नंबर, जो कि आप जैसे ही बुक करते हो वैसे आईडी नंबर दिखा देगा, एक्स वाई जेड ऐसा कुछ आईडी नंबर रहता है, उसको डालोगे, फिर चेक इन का बटन दबाओगे, फिर चेक इन का एक प्रिंट आउट निकलता है जो कि आप मोबाइल में भी निकाल सकते हो और दुकान में भी निकाल सकते हो। आसान है, सिंपल है, आप खोलोगे भरोगे तो पता चल जाएगा। टिकट बुक करेंगे एकदम सिंपल सा, ठीक है। और एक ऑप्शन है कि अगर आप झारसुगुड़ा ना जाके आप रायपुर से जाना चाहते हो तो रायपुर से पता नहीं प्राइस कितना है, लेकिन झारसुगुड़ा से Raigarh रायपुर का प्राइस है पंद्रह सौ रुपये, सत्रह सौ रुपये से कुछ है। तो आप डायरेक्ट जाते हो तो शायद तक मुश्किल से पच्चीस सौ तीन हज़ार रुपये पड़ने वाला है। तो सबसे पहली बात, हम लोग गए थे Raigarh से, मतलब घर से हम लोग गए, सोचो यहाँ से हम लोग कार में बुक गए थे, सात लोग थे ना, तो यहाँ से हम बुक करके गए Raigarh, Raigarh से ट्रेन किए थे वहाँ से झारसुगुड़ा तक का ट्रेन का टिकट और फ्लाइट का। तो आने जाने मतलब उसके बाद पुरी से हम लोग डायरेक्ट ट्रेन में वापस भी आए। टोटल आने जाने का खर्चा हुआ इकतीस सौ रुपये पर पर्सन, एक आदमी का इक्कीस, मतलब टोटल मिला के ना इक्कीस हज़ार के आसपास पड़ा है हम लोग को, सिर्फ आने जाने का। टोटल सात लोगों का खर्चा इक्कीस हज़ार रुपये, एक पर्सन का तीन हज़ार एक सौ रुपये ओनली। उससे भी कम पड़ सकता है अगर आप जल्दी बुक कर सकते हो। हमारा इसलिए महंगा पड़ा क्योंकि हम लोग लेट में बुक किए थे, बहुत सभी का मतलब तेईस सौ रुपये में बुक हुआ था पर पर्सन, तेईस सौ रुपये का बुक हुआ। अगर आप लोग सात लोग जा रहे हो तो आप लोग अगर पंद्रह पंद्रह सौ में बुक करते हो फ्लाइट तो बहुत सस्ता पड़ता है। हम लोग तेईस सौ में बुक किए थे, तो फ्लाइट हम लोग को महंगा पड़ा तेईस सौ रुपये, क्योंकि हम लोग लेट हो गए थे बुक करने में। अब बोलोगे महंगा कैसे पड़ गया, तो पड़ता है, आप चेक करना, जो बुक करता है उनको पता है, ठीक है। तो तेईस सौ रुपये पड़ा, तो उसके हिसाब से हम लोग को आने जाने का ट्रेन में वापस आए थे, मतलब पुरी से Raigarh आए थे डायरेक्ट ट्रेन पे, रात को शाम को मतलब ट्रेन था आठ बजे, तो आने जाने का मिला के हम लोग को इकतीस सौ रुपये आने जाने का फ्लाइट और ट्रेन करके लग गया। टोटल इक्कीस हज़ार रुपये तो हम लोग का खर्चा यही हो गया, ठीक है। तो जैसे ही आप लोग झारसुगुड़ा मान के पहुंचते हो, चलो Raigarh से बैठ गए ट्रेन में झारसुगुड़ा के लिए, तो झारसुगुड़ा पहुंचते हो, वैसे ही वहाँ से ऑटो ले लेना, ऑटो में जाओगे सीधा एयरपोर्ट। एयरपोर्ट में आपको जल्दी जाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि देखो एयरपोर्ट जाओगे तो वहाँ पे बोलते हैं कि आपकी फ्लाइट है डेढ़ बजे, ठीक है। फ्लाइट हमेशा डेढ़ बजे रहती है, ठीक है, झारसुगुड़ा से भुवनेश्वर जाने का, पुरी जाने का, तो डेढ़ बजे ही रहता है। तो आप क्या करना, दस बजे के बाद जाना, क्योंकि ना चेक इन दस साढ़े दस बजे के बाद ही होता है। उससे पहले जाओगे तो बाहर में बैठने की जगह भी नहीं है, घूमने के लिए गार्डन है लेकिन इतना धूप में कहाँ घूमोगे, एक जगह नहीं है बैठने के लिए, ठीक है। तो आप जाओ दस बजे के बाद ही पहुंचो, मतलब आराम से रेलवे स्टेशन में खाओ पियो, आराम से घूमो फिरो, उसके बाद पहुंचो ग्यारह बजे आसपास आप पहुंच जाओ एयरपोर्ट झारसुगुड़ा का, ठीक है। उसके बाद वहाँ आप टिकट दिखाओ और आधार कार्ड। तो आप लोग पूछ रहे थे क्या क्या लगता है, तो फ्लाइट में सफ़र करने के लिए सिर्फ आधार कार्ड लगता है और टिकट, ठीक है, बस।
ना ही पैन कार्ड लगेगा, ना पासपोर्ट, ना वीज़ा, ऐसा कुछ नहीं लगता है, ठीक है, अपने देश में घूमने के लिए। अगर आप विदेश जा रहे हो, फॉरेन जा रहे हो, तब की बात है, ठीक है। तो अपने देश के लिए सिर्फ आधार कार्ड लगता है और टिकट लगता है, तो आप उतना बुक करके आप जा सकते हो। तो जैसे ही आप वहाँ पहुँचोगे दस बजे के बाद में, तो टिकट दिखाओगे, फिर एंट्री होगा। फिर जैसे ही एंट्री होता है उसके बाद आप लोग को बुलाते हैं, आपको बोलेंगे कि Jharsuguda To भुवनेश्वर जाने वाले आके अपना बैग चेक करा लो। तो आप अगर बैग पकड़े हो तो बैग जाके चेक कराना होता है, ठीक है। तो बैग चेक कराने के लिए एक रूल है कि अगर आप एक छोटा बैग पकड़े हो पीछे में लादने वाला, तो पाँच किलो से कम होना चाहिए, जिसको आप फ्लाइट में अपने साथ में लेके जा सकते हो, अपने ऊपर में रख सकते हो, मतलब जहाँ बैठते हो उसके ऊपर में रख सकते हो। और बड़ा बैग है मान के चलो पंद्रह किलो तक का, वो सूटकेस रहता है ना, और कुछ रहता है बड़ा वाला बैग, तो उसको आप लेके जाते हो तो पंद्रह किलो तक होना चाहिए। पंद्रह किलो तक में चार्ज नहीं लगता है, पंद्रह किलो से ऊपर रहने पे पैसे लगते हैं, ठीक है। उसको भी चेकिंग कराना पड़ता है, चेक करने के लिए बुलाते हैं लोग वहाँ पे, अंदर में बैठोगे तो बुलाएंगे कि आ जाओ बैग चेक करा लो करके, तो जाके चेक करा सकते हो, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप लोग दो चार लोग हो तो एक काम करना कि बड़ा बैग है ना तो उसको पंद्रह पंद्रह के जी का बांट लेना, उससे कम होना चाहिए। हर किसी के बांट दो, सामान बांट दो, सबका पंद्रह पंद्रह के जी से कम रहे। उसके बाद में आपका छोटा बैग में पाँच के जी तक पकड़ सकता है एक आदमी का, मतलब पाँच के जी और पंद्रह के जी दो बैग लेके जा सकते हैं। जैसे अनाउंस होता है कि आप जाके बैग चेक करा लो, आप जाके चेक कराना बैग, बैग चेक कराने के बाद में दोबारा आप बैठ जाओगे, दोबारा बैठने के लिए बोलेंगे। उसके बाद में आता है टिकट चेक कराने का ऑप्शन, तो बोलेंगे कि आके आपका टिकट दिखा दो, ले लो टिकट। आपको पहले पर्ची वाला मिला रहता है ना, तो उसको वहाँ पे दिखाना पड़ता है टिकट काउंटर में, मतलब दो नंबर है, मतलब वहाँ पे जाते हो ना Jharsuguda में, तो दो नंबर काउंटर पे बुलाते हैं, वहाँ जाना, फिर उसको दिखाओगे, फिर एक टिकट देते हैं जिसमें सीट नंबर लिखा रहता है। और एक बात, अगर आपको विंडो सीट चाहिए, पहली बार सफ़र कर रहे हो, तो एक काम करना, जैसे ही बुकिंग करते हो ना सीट, तो वहाँ पे ऑप्शन आता है सीट बुक करने का। एक सीट का सौ रुपये लगता है और किसी किसी जगह का डेढ़ सौ दो सौ रुपये लगता है, तो आप सीट बुक भी करा लेना, मतलब पंद्रह सौ का टिकट साथ में सौ रुपये एक्स्ट्रा दे देना, मतलब सीट बुक कर दो करके, तो एक सीट बुक हो जाएगा किनारे का, ताकि आप लोग को वहाँ पे लड़ना मत पड़े, वहाँ पे मिलेगा नहीं मिलेगा, ठीक है, इसलिए एक बुक कर लेना कॉर्नर का, ताकि विंडो से आप झांक सको नीचे। तो ये होगा टिकट चेक, ठीक है। टिकट चेक करने के बाद में दोबारा से बैठ जाओ बोलेंगे। उसके बाद में जैसे ही मतलब टाइम होते जाएगा, बारह साढ़े बारह होने लगेगा, तो उधर पार होना रहता है, जहाँ बैठे हो उसके उस पार एयरपोर्ट रहेगा जहाँ पे मतलब फ्लाइट आएगा, तो उस साइड जाने से पहले ना आप लोगों को चेक कराना पड़ता है खुद का। जो बैग, छोटा बैग पकड़े हो पाँच के जी का, उसको चेक कराओगे, वहाँ पे खोल के दिखाओगे, बैग को जमा करोगे, अपना पर्स जमा करोगे, सारा चीज़ जमा करके चेक करेंगे। उसके बाद में आपको आगे बढ़ाएंगे, आप आगे जाओगे। उसके बाद में आता है एयरपोर्ट, जहाँ पे फ्लाइट खड़ा रहता है, तो वहाँ पे बस टिकट दिखाना है, उसके बाद में आप डायरेक्ट बैठ सकते हो। उसके बाद मान के चलो आपके पास बड़ा बैग था, तो बड़ा बैग को क्या करते हैं कि वहाँ पे जमा ले लेते हैं, ठीक है। जैसे ही आप फ्लाइट चढ़ने के लिए जाओगे उससे पहले बोलेंगे जमा कर दो बैग को, जमा हो जाता है, आपका टिकट का नाम लिखा रहेगा उसमें। तो लोग क्या बोलते हैं, बोलेंगे चाहे ना बोलें, लेकिन वहाँ पे क्या होता है, जैसे ही आप वहाँ पे उतरोगे ना, तो आपका बैग एक रोलिंग बोर्ड में घूमते हुए आपके पास में आएगा। तो आप चिंता मत करना, बैग को जमा कर देना। जैसे टिकट लोगे, तो पंद्रह किलो आसपास का बैग है, कोई बड़ा बैग, तो उसको जमा कर देना यहाँ पे एयरपोर्ट में Jharsuguda में। तो वहाँ पे एक स्टिकर लगाएंगे, उसके बाद में रख लेंगे, तो बैग ना डायरेक्ट वहाँ पहुँच जाता है। मतलब आपके फ्लाइट में पीछे में कहीं सामान वाला डालते होंगे तो वहाँ पे डाल देते हैं और आपका बैग पहुँच जाएगा। फिर जैसे ही बैग लेते हो तो वहाँ पे क्या होता है कि आप लोग को ना मतलब बाहर में ऑटो वगैरह दिख नहीं रहा था, बाकी ऑटो आप ले सकते हो, शायद तक ना दूर में रहता होगा, आप ले लेना, क्योंकि आप अगर कार में जाते हो तो बहुत महंगा पड़ता है। हम लोग सात लोग थे तो हम लोग एक क्या था, एक कार था सेवन सीटर वाला, उसको बुक कर लिए थे। वहाँ पे बुक करने का काउंटर रहता है, उस काउंटर में जाओगे, अपना नाम लिखवाओगे, आपको कहाँ जाना है बताओगे, फिर बोलेंगे सात सौ लगेगा, आठ सौ लगेगा। ना हम लोग का लिंगराज मंदिर ना मतलब मुश्किल से चार या पाँच किलोमीटर दूर था, लेकिन वहाँ के लिए हम लोग सात लोग थे तो हमें सात सौ रुपये के आसपास, नहीं नहीं नौ सौ रुपये ले लिए यार। मेरा वीडियो को देखना, जो फ्लाइट वाले ब्लॉग है ना, उसमें देखना कि कौन कौन सा कैब लिए थे, कब लिए थे और कौन से होटल में रुके थे, सारा डिटेल उसमें है। तो इसमें होटल का नाम याद नहीं आ रहा है मेरा, उस ब्लॉग को देखना, उसमें होटल का नाम भी है और कौन कौन सी जगह पे रुके थे, कितना खर्चा होता है, सारा चीज़ उस वीडियो में है। नीचे मैं लिंक दे दूंगा उस वीडियो का, ठीक है। कैब बुक करने के बाद सीधा पहुंच गए लिंगराज मंदिर, ठीक है। नौ सौ रुपये का वहाँ पे लिए हमें कैब बुक किए थे, नौ सौ रुपये सात लोग में, तो मुश्किल से एक सौ बीस तीस रुपये पड़ता है पर पर्सन, तो ठीक है चलो एयरपोर्ट में फ्लाइट से आए तो इतना खर्चा करना बनता है। तो वहाँ से चले गए हम लोग लिंगराज मंदिर, वहाँ पे घूमे। लिंगराज में घूमने के बाद में एक होटल चले गए। होटल का प्राइस भी मैंने बताया है उस ब्लॉग में, जो नीचे में डिस्क्रिप्शन में है, तो वहाँ चेक कर लेना। तो मंदिर से पहुँच गए होटल, ठीक है। मंदिर अच्छे से घूम लिए, फिर होटल पहुँचने के बाद में हम लोग सुबह चले गए नंदन कानन, और होटल में हम नहीं रुके, होटल खाली कर दिए, क्योंकि होटल का रूल क्या रहता है पता है कि जैसे भुवनेश्वर का रूल क्या है, अगर आप सुबह दस बजे तक खाली करते हो तो उसको एक दिन एक दिन ही मानते हैं। मतलब आज अगर मैं बारह बजे दोपहर के बाद किसी होटल में रुकता हूँ तो आज के बारह बजे से कल के ग्यारह बजे तक, कल दिन के ग्यारह बजे तक एक दिन मानते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना इस चीज़ को होटल के बारे में कि अगर आप आज बारह बजे के बाद बुक करते हो दिन में, तो कल सुबह ग्यारह बजे के बाद मतलब दूसरा दिन शुरू हो जाता है, तो उससे पहले खाली कर दो ताकि एक दिन का चार्ज लगे। अगर आप ग्यारह बजे से बाकी और रुकते हो तो दो दिन का चार्ज देना पड़ेगा। तो ध्यान देना कि होटल का अलग ही रूल रहता है, मतलब पूरी में अलग ही है। कभी भी आप जाके होटल में रुको, सुबह के छः बजे तक को एक दिन मानते हैं। सुबह का छः बजे से पहले खाली कर दो तो उससे पहले दिन का प्राइस लगता है। मतलब जैसे आज मैंने बुक किया तो कल सुबह छः बजे तक खाली कर देता हूँ तो वो एक दिन मानते हैं, एक दिन का किराया, ठीक है। अगर आप सुबह छः बजे के बाद और रुक जाते हो और दस बजे खाली करते हो तो आपको दो दिन का पैसा देना पड़ेगा होटल का, ठीक है, उसको ध्यान देना। तो जैसे कि मैंने बताया कि हमने भुवनेश्वर में मतलब होटल खाली कर दिया, ठीक है। जैसे सुबह हुआ हम लोग खाली कर दिए, फिर चले गए सीधा घूमने के लिए, हम लोग चले गए नंदन कानन, जो कि वहाँ से दस बारह किलोमीटर है, जो कि आप जाओगे ना तो पर पर्सन मुश्किल से बीस रुपये या तीस रुपये लगता है। दस बारह किलोमीटर है, लेकिन अगर ऑटो में जाते हो पाँच छः सात लोग हो तो पर पर्सन आपको चालीस रुपये या तीस रुपये से कुछ लेते हैं। हम लोग चले गए सीधा नंदन कानन घूमने के लिए, जाकि पचास रुपये टिकट है, वहाँ जाओगे तो पता चलेगा घूमने का पचास रुपये है, अंदर जाके पचास रुपये में घूम सकते हो आराम से, ठीक है। तो नंदन कानन घूमने के बाद में भुवनेश्वर में और भी जगह था, लेकिन हम लोग होटल खाली कर चुके थे और हम लोग रुकते तो कहीं और होटल लेना लेना पड़ता, तो इसलिए हम लोग सीधा वहाँ से चले गए बस स्टैंड।
मतलब वहीं पास में बस भी रहता है, मतलब नंदनकानन के जस्ट बगल में बस आता है, ठीक है। उस गार्डन के बाहर में बस भी आता है, तो बस से आप चले जा सकते हो कोणार्क वाले बस स्टैंड में। आपको दो तरह के बस आएंगे, एक आएगा पुरी जाने का बस आएगा और दूसरा आता है कोणार्क मंदिर जाने का। मतलब कोणार्क अलग जगह में है, कोणार्क अलग होता है, पुरी अलग होता है, जो कि अगल बगल में है, मतलब समुद्र के किनारे में ही है लेकिन अगल बगल में दस बीस किलोमीटर के फर्क में है, मतलब बीस किलोमीटर का डिफरेंस है दोनों का। यहाँ कोणार्क है तो यहाँ पुरी है। तो हम लोग पहले कोणार्क गए ताकि कोणार्क से पुरी जाएंगे, फिर पुरी से वापस आएंगे, क्योंकि पुरी से Raigarh का ट्रेन था, ठीक है, वैसे ही रहता है क्योंकि कोणार्क में ट्रेन नहीं चलता है। तो हम चले गए भुवनेश्वर नंदनकानन से सीधा कोणार्क, ठीक है। वहाँ से बस मिला, रात को सात आठ बजे मिलता है बस, ठीक है। शाम को बहुत सारे बस रहते हैं लेकिन आपको टाइम बता दे रहा हूँ, सात आठ बजे बस मिलता है। आप नंदनकानन से एक बस पकड़ के पहुँच जाओ कोणार्क वाले बस स्टैंड, वहाँ पहुँचा देंगे पचास रुपये में। फिर वहाँ पहुँचने के बाद में कोणार्क जाने का बस मिल जाएगा, जो कि आपको कम से कम दो घंटे का सफ़र है। वहाँ से शायद कितना पचास किलोमीटर होगा, नहीं सत्तर किलोमीटर आसपास कुछ होगा, ठीक है। तो आप भुवनेश्वर से कोणार्क जाओगे सत्तर किलोमीटर, शाम को चढ़ जाओ आराम से आठ नौ बजे तक पहुंच जाओगे कोणार्क। फिर कोणार्क पहुंचने के बाद में हमने उसके आसपास में एक होटल ले लिया। होटल के बारे में भी डिटेल में है उस वीडियो में, जाके चेक कर लेना। फिर होटल लेने के बाद में हमने एक ही दिन रुका वहाँ पे, सिर्फ कोणार्क देखने के लिए। मतलब जिस दिन हम गए रात को, तो रात को रुके, और वहाँ पे रूल क्या था कोणार्क में भी कि आप ना दस बजे तक खाली कर दो। दस बजे तक खाली करोगे तो आपको एक दिन का खर्चा लगेगा, मतलब होटल का प्राइस। और दस बजे के बाद आप रुकते हो तो दो दिन का आपको पैसा देना पड़ेगा। तो समझ जाओ भुवनेश्वर में है ग्यारह बजे तक, सुबह के ग्यारह बजे तक खाली कर दो तो एक दिन का चार्ज लगेगा, ग्यारह बजे के बाद दो दिन हो जाएगा। और कोणार्क में है दस बजे तक का रूल, और पुरी में है छः बजे तक का। सुबह छः बजे के बाद रहोगे तो आपको दूसरा दिन का पैसा देना पड़ता है। तो कोणार्क में हम लोग क्या किए, सुबह उठे, जल्दी से नहा लिए, फ्रेश हो लिए और दस बजे से पहले हम लोग निकल लिए। मतलब हम भुवनेश्वर में एक दिन रुके, वहाँ का एक दिन का होटल खर्चा लगा इक्कीस सौ समथिंग कुछ था। उसके बाद में कोणार्क में थोड़ा महंगा होटल ले लिए थे, तो वहाँ पे चार साढ़े चार हज़ार रुपये लग गया तीन रूम का, सात लोग का। क्योंकि कोणार्क में उतना होटल शायद नहीं था, दो चार होटल दिखाया, एक अच्छा नहीं था, एक अच्छा था, तो जो बुक किए थे वो अच्छा था, वहाँ जा सकते हो आप लोग, ठीक है। उसके बाद में बुक करने के बाद में सुबह निकल गए हम लोग दस बजे आसपास, उस होटल से भी खाली कर दिए कि हम जा रहे हैं, एक दिन का हो गया। ऑनलाइन बुक किए थे, उसको ऑनलाइन बुक कर सकते हो, और दोनों का प्राइस अलग होता है, पहले बता दूँ। आप वहाँ जाके बात करते हो तो शायद महंगा भी पड़ सकता है, आप दूर से होकर के आपको ज़्यादा भी ले सकते हैं, ऐसा भी होता है, मतलब उतना होते रहता है। मतलब क्योंकि हम लोग यहाँ गए थे ना पहले, वहाँ मैंने चेक किया था ऑनलाइन में, तो वहाँ दिखा रहा था चार सौ, हम गए तो सात सौ रुपये पड़ा भुवनेश्वर में। सोचो चार सौ रुपये दिखा रहा था, अगर मैं ऑनलाइन बुक करता तो टैक्स लगा के साढ़े चार सौ में पर पर रूम मिल जाता, तीन रूम का चार चार सौ रुपये पड़ता, लेकिन वहाँ पे सात सात सौ रुपये तीनों रूम का पड़ गया हम लोग को। तो चलो जैसे कोणार्क होटल खाली करने के बाद हम लोग पहुंच गए कोणार्क मंदिर, मतलब पूरा सामान पकड़ के घूम रहे थे, बड़ा बड़ा बैग पकड़ के पूरा घूम रहे थे। फिर कोणार्क मंदिर घूमे, सिर्फ मंदिर घूमे, उसके बाद में और कहीं जाने का मन नहीं किया। हम लोग को पहुँचना था पुरी, तो कोणार्क घूमने के बाद में, मंदिर घूमने के बाद हम चले गए चंद्रभागा मन मतलब चंद्रभागा बीच, क्योंकि कोणार्क में भी मतलब एक बीच है, जैसे कि पुरी में एक बीच है ना नहाने के लिए, जैसे जान रहे हो, तो वैसे सेम बीच है कोणार्क मंदिर में भी, मतलब उसके पास में ही। तो वहाँ से मुश्किल से बीस रुपये लेते हैं एक आदमी का, बीस रुपये लेते हैं। तो आप वहाँ से जो सूर्य मंदिर है ना, कोणार्क का सूर्य मंदिर, सूर्य मंदिर से ऑटो में बैठ जाओ, बीस रुपये पर पर्सन का लेंगे। वहाँ से आप चले जाओगे चंद्रभागा बीच, वहाँ पे बस भी आता है, ठीक है। तो चंद्रभागा बीच गए, वहाँ पे मस्त घूमे फिरे, मस्त मस्ती किए, फोटोज खिंचाए, बहुत सारे कुछ कुछ खाए पिए, तो वो सब खर्चा भी इंक्लूड है, ठीक है, बाद में बताऊंगा। तो वहाँ भी कुछ खर्चा हुआ, फोटो हम लोग क्लिक कराए, डीएसएलआर हमारे पास नहीं था तो वहाँ पे रेंट पे लिए, वो लोग बीस रुपये एक फ़ोटो का ले रहे थे, तो हम लोग थोड़ा बहुत फोटो शूट कराए, एक एक फ़ोटो, दो दो फोटो, ठीक है। उसके बाद में चंद्रभागा बीच में मस्ती करने के बाद में वहाँ पे बस भी आता है पुरी के लिए। तो जैसे ही हम लोग मस्ती किए, फिर दो ढाई बज गया। उसके बाद में हमारा एक बस आया पुरी जाने के लिए, वहाँ पुरी के लिए बैठ गए। तो कोणार्क चंद्रभागा बीच से पुरी के लिए सत्तर किलोमीटर ऐसा कुछ पड़ता है, हाँ ऐसे ही कुछ है, नहीं सत्तर नहीं है, पचास किलोमीटर होगा। तो वहाँ से पचास रुपये टिकट कुछ था, ऐसे ही कुछ था, पचास रुपये टिकट था। तो हम चंद्रभागा बीच से चले गए पुरी बीच। फिर वहाँ जैसे ही पहुँचे पुरी बीच, वहाँ जाने के बाद में एक होटल बुक किए। होटल का नाम था beach Bengal hotel, hotel beach Bengal ऐसा कुछ था, होटल बीच बंगाल, जो कि वहाँ पे पास में ही है। तो आप जाके वहाँ पे पता कर सकते हो कि होटल बीच बंगाल कहाँ पे है, पूछोगे तो बता देंगे। जहाँ तक ठीक था, अच्छा होटल था, मतलब खाली खाली था, वही एक खाली था, बाकी सब भरा था। मतलब उस होटल में शायद उतना जाते नहीं है, बट वहाँ पे ठीक है, बहुत सारे लोग थे वहाँ पे, भीड़ था। बाकी हम लोग को भी मिल गया रूम, सस्ते में मिल गया था। वहाँ पे होटल का चार्ज ही सबसे महंगा पड़ गया, मतलब ना तीन रूम था, तीन रूम में हम लोग को पड़ गया था सात हज़ार समथिंग। मतलब तीन दिन रुके वहाँ पे, तीन दिन रुकना था तो तीन दिन रुकने का हमें सात हज़ार रुपये पे करना पड़ा, तीन दिन का वहाँ का होटल का खर्चा, ठीक है। तो उसके बाद में हम तीन दिन में मंदिर गए, पुरी घूमे, वहाँ पे नहाए, उसके बाद में वहाँ का मार्केट का शॉपिंग किए। उसके बाद में हम लोग गए थे चिल्का झील, जो कि एक सीक्रेट आइलैंड करके वीडियो डाला हूँ, देखना, सीक्रेट आइलैंड जो कि चिल्का झील में है, जहाँ पे आप समुद्र और झील के बीचों बीच में जा सकते हो, ठीक है। तो वहाँ जाने का खर्चा हम लोग को ले गए पंद्रह सौ रुपये, एक कार बुक किए थे, होटल वाले ही बुक कर दिए थे पंद्रह सौ। बाकी मैं पता किया तो शायद हज़ार में भी बुक होता है, बारह सौ में भी होता है, एजेंट लोग करते हैं। तो फिर फिलहाल हम लोग को पंद्रह सौ पड़ा था, ठीक है, कोई बात नहीं, सस्ता पड़ा, सात लोग थे, थोड़ा थोड़ा करके हो जाता है। उसके बाद में पंद्रह सौ बुक करके हम लोग पहुँच गए चिल्का झील, जो कि वहाँ से बहुत दूर है यार, सत्तर किलोमीटर समथिंग है। तो जैसे ही हम लोग पहुँचे चिल्का झील, उसके बाद में चिल्का झील पहुँचने के बाद हम लोग वहाँ पे टिकट लिए। टिकट का प्राइस बहुत ज़्यादा था, तो वहाँ पे छब्बीस सौ रुपये का नॉर्मल टिकट था। एक आता है छब्बीस सौ का नॉर्मल टिकट, जिसमें आप सिर्फ बीच पे जा सकते हो, और दूसरा है डॉल्फिन वाला, और तीसरा में और कुछ रहता है, ऑप्शन रहता है। बाकी डॉल्फिन वाला आपको पाँच साढ़े पाँच हज़ार पड़ जाता है, तो आपको लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि डॉल्फिन दिखना गारंटी नहीं है, और डॉल्फिन समुद्र में नहीं दिखता, आपको झील में दिखाते हैं। तो झील में अगर देखने का शौक है तो आप पाँच हज़ार रुपये खर्चा करो एक नाव का, अगर नहीं है शौक तो आपको छब्बीस सौ रुपये बोट का लगेगा, ठीक है। बाकी बहुत सारा अलग अलग रहता है यार, कुछ लोग बताते हैं तेरह सौ लगता है, कुछ लोग पंद्रह सौ, कुछ लोग सोलह सौ, पता नहीं हमसे छब्बीस सौ। बाकी पर्चा में लिखा था, पता नहीं अलग अलग पर्चा होता है कि नहीं पता, बाकी एक में लिखा था छब्बीस सौ, पाँच हज़ार, छः हज़ार, और भी रहता होगा तो उसमें पंद्रह सौ, दो हज़ार, तीन हज़ार लिखा रहता होगा, नहीं पता मेरे को। बाकी हमारे में छब्बीस सौ था तो छब्बीस सौ पे करना पड़ा। उसके बाद में एक नाव बुक हुआ, फिर नाव में बैठ के हम लोग चले गए झील घूमते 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 सीधा बीच पे, सीक्रेट आइलैंड ऑफ पुरी, ठीक है। तो वहाँ पहुँचने के बाद में वहाँ मज़ा आ जाता है, मतलब वहाँ पर केकड़ा देखने को मिलेगा, लाइव पूरा घूमते रहता है पूरा, मतलब एक अलग ही एहसास। ऊपर से जानवर देखने को मिला था, ब्लॉग देख लेना, उसमें जानवर भी था, एक क्या बोलते हैं लोमड़ी ऐसा कुछ बोलते हैं था, बाकी अच्छा लगा, एडवेंचरस जगह, ठीक है। तो वहाँ घूमने के बाद हम वापस आ गए रूम। फिर जैसे रूम आए, मार्केट वगैरह घूमे फिरे, उसके बाद में वहाँ से बुक कर लिए थे ट्रेन। चार पाँच दिन का हम लोग का ट्रिप था, पाँच दिन का या फिर छः दिन का था, ऐसा कुछ था। तो लास्ट डे में रात को ट्रेन मिल जाता है, आठ बजे का ट्रेन होता है, एक ही ट्रेन आता है वहाँ से डायरेक्ट Raigarh के लिए। तो हम लोग बुक कर लिए थे, तो आठ नौ बजे हम लोग ट्रेन चढ़ गए। ट्रेन चढ़ने के बाद में हम लोग सुबह नहीं दोपहर तक हम लोग पहुँच गए Raigarh वापस। तो एक बार रिवाइंड करते हैं, हम लोग गए गरगोड़ा से Raigarh, Raigarh से ट्रेन पकड़ के Jharsuguda, फिर Jharsuguda से Flight पकड़ के हम लोग पहुँच गए भुवनेश्वर। भुवनेश्वर में मंदिर घूमे हम लोग, लिंगराज मंदिर, फिर होटल में रुक गए। होटल में रुकने के बाद हम लोग चले गए क्या बोलते हैं Nandan Kanan, ठीक है। फिर वहाँ जाने के बाद में वहाँ से हम लोग सीधा चले गए भुवनेश्वर के पास ही कोणार्क वाला बस स्टैंड, ठीक है, जहाँ से कोणार्क जाने का एक बस आता है, एक नहीं बहुत सारे बस आते हैं। तो भुवनेश्वर से हम लोग बस पकड़े कोणार्क मंदिर के लिए, चले गए कोणार्क बस स्टैंड। उसके बाद में कोणार्क पहुंचने के बाद में एक होटल लिए, होटल में रुकने के बाद में एक दिन में हम लोग सीधा घूम लिए, उसके दूसरे दिन घूम लिए हम लोग कोणार्क का मंदिर, सूर्य मंदिर। सूर्य मंदिर घूमने के बाद में हम चले गए चंद्रभागा बीच, जो कि कोणार्क में ही है। चंद्रभागा बीच से बस पकड़ के सीधा पहुंच गए पुरी। पुरी पहुंचने के बाद में वहाँ का मार्केट घूमे, मंदिर घूमे। उसके बाद में हम चले गए वहाँ से चिल्का झील, जो कि बहुत कम लोग जाते हैं, मगर आपको जाने का मन है तो जा सकते हो। तो इतना सारा जगह घूमने के बाद में जो बजट बनता है, टोटल खर्चा बता देते हैं आपको, तिरपन हज़ार समथिंग हुआ सात लोगों में। लेकिन उसको फिर भी डिवाइड करते हो तो आपका खर्चा होता है पर पर्सन आठ हज़ार समथिंग, आठ भी नहीं साढ़े सात हज़ार आसपास कुछ पड़ता है। वो भी हम लोग एक्स्ट्रा खर्चा किए हैं ना, मतलब फालतू का डीएसएलआर रेंट पे लिए, फोटो खिंचाए, फोटो निकलवाए, और कुछ कुछ बहुत सारा हमने बहुत सारा मस्ती किया। और भी खर्चे हैं जैसे कि ऊँट चढ़ा, बोटिंग का अलग खर्चा है, मैंने बोटिंग भी किया था, उसका कितना लेते हैं पाँच सौ रुपये लेते हैं। आप बोटिंग चला सकते हो, स्टीमर चला सकते हो अगर मन है, शौक है तो, ठीक है। और भी खर्चे हैं, वो अलग खर्चे हैं, लेकिन जो मेन खर्चा हुआ सारे एक साथ में खर्चा कर रहे थे, रूम का, रहने का, जाने का, आने का, होटल का, फ्लाइट का, टोटल मिला के तिरपन हज़ार समथिंग हुआ है खर्चा, ठीक है। मतलब इक्कीस हज़ार तो लग गया था फ्लाइट का, उसको कम कर सकते हो अगर एक महीने पहले बुक कर सकते हो तो एक महीने पहले आपको पंद्रह पंद्रह सौ पड़ेगा, तो आपको और भी कम पड़ेगा। जो आपको तीन हज़ार रुपये मैं पर पर्सन बोल रहा हूँ ना, क्या बोलते हैं ट्रेन और फ्लाइट का, वो कम हो सकता है। मतलब हमारा जाने आने का ही पर पर्सन का समझ जाओ तीन हज़ार रुपये तो फ्लाइट और ट्रेन का है, ठीक है। उसके बाद में बाकी वहाँ घूमना फिरना, ऑटो रिक्शा या फिर जो भी ट्रैवल करने का, शॉपिंग करने का, कुछ कुछ मस्ती था ना, होटल का प्राइस सारा मिला के वो पड़ा हम लोग को पाँच हज़ार समथिंग। मतलब तीन हज़ार आने जाने का और पाँच हज़ार रुपये रहने खाने होटल का खर्चा इतना करके पाँच हज़ार रुपये एक्स्ट्रा, मतलब टोटल एक आदमी का आठ हज़ार में हो जाता है, ठीक है। फ्लाइट में भी जाते हो तो, और सस्ते फ्लाइट कराते हो मतलब पंद्रह सौ में बुक हो जाता है तो और खर्चे बच गए। उसके अलावा अगर आप सस्ता होटल लेना चाहते हो तो और भी ऑप्शन रहते हैं, पाँच सौ में, तीन सौ में, दो दो सौ रुपये में भी होटल मिल जाता है, लेकिन थोड़ा सा अच्छा नहीं रहेगा वहाँ पे, आप नॉर्मल सब मिल बांट के रहो वाला रहता है, तो ऐसा कुछ नहीं लोगे, मेरे को पता है, ठीक है। बाकी ले सकते हो अगर ऐसे कुछ सामान नहीं पकड़े हो, मोबाइल तो सबके पास रहता है, इसीलिए अच्छा सा सेफ होटल पाँच सात सौ में मिल जाता है, आप जाके ले सकते हो। और एक है कि अगर आप सिर्फ लड़के लड़के हो, सिर्फ लड़की लड़की हो, तो एक ऑप्शन रहता है, आप पाँच लोग छः लोग एक ही रूम में रह सकते हो। एक रूम का एक दिन का पंद्रह सौ रुपये पड़ता है, तो पंद्रह सौ के हिसाब से पर पर्सन तीन सौ रुपये समथिंग पड़ता है एक आदमी का, एक, एक दिन का खर्चा रुकने का तीन सौ रुपये ओनली। सात लोग हो एक ही रूम ले लो, पंद्रह से सोलह सौ रुपये लेंगे तो पर आदमी दो तीन सौ रुपये पड़ता है, आराम से रह सकते हो। और गर्ल्स भी हैं बॉयज़ भी हैं तो अलग अलग रूम लेना पड़ेगा, है ना। बाकी ज़्यादा हो फैमिली भी हो ना तो एक रूम ले लो, पाँच सात लोग हो एक रूम ले लो, पंद्रह सौ में पर दिन का बहुत कम है खर्चा। सब कुछ बता दिया मैं कि क्या क्या लगता है, कहाँ कहाँ गए थे, सारा चीज़। तो अगर आप चिल्का झील नहीं जाते हो तो बहुत सारे पैसे और बच जाते हैं। जो मैं बोला कि पाँच हज़ार रुपये घूमने फिरने का खर्चा हुआ, तो उस पाँच हज़ार में से और बच जाएगा थोड़ा सा, क्योंकि चिल्का झील जाने का पंद्रह सौ का जाने का, उसमें चढ़ने का, उसमें नाव खरीदने का बहुत सारा पैसा लगता है, तो वो भी बच सकता है। सिर्फ पुरी जाते हो तो कम खर्चा लगेगा, बहुत कम लगेगा यार। डायरेक्ट पुरी चले जाओ ना, सीधा फ्लाइट में पहुंच जाओ भुवनेश्वर, भुवनेश्वर पहुंचने के बाद वहाँ से बस ले लो सीधा पुरी का, खर्चा ही बच गया, होटल का खर्चा बच जाएगा। हम लोग होटल में कितनी जगह, भुवनेश्वर में रुके, फिर कोणार्क में रुके, उसके बाद में हम पुरी गए, तो उसके बाद में हम चिल्का झील गए, तो कितना सारा घूमे हैं, फिर भी हम लोग का पर पर्सन आठ हज़ार रुपये खर्चा हुआ है। आप डायरेक्ट चले जाओ भुवनेश्वर, मतलब Jharsuguda से भुवनेश्वर Flight में, वहाँ से पचास सौ रुपये का बस पकड़ लो, उसके बाद सीधा पहुँच जाओ पुरी, पुरी में नहाओ धोओ वापस आ जाओ। मुश्किल से तीन तीन चार हज़ार रुपये में कंप्लीट, तीन चार हज़ार रुपये में हो जाएगा सारा चीज़। दो हज़ार रुपये का फ्लाइट और ट्रेन हो जाएगा, और दो हज़ार रुपये का वहाँ मस्ती, थोड़ा सा होटल में रुकने का चार्ज, बस हो गया शॉपिंग। चलो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना वीडियो को और सब्सक्राइब कर देना। और कुछ भी समझ में नहीं आया है तो प्लीज़ कमेंट करके बताना। और जर्नी देखना चाहते हो तो आठ एपिसोड में है, नीचे मैं लिंक डाल दूंगा one two three four five six seven करके, जो एपिसोड देखना चाहते हो देख सकते हो। और फ्लाइट वाला देखना चाहते हो फ्लाइट वाला भी है, पार्ट वन में फ्लाइट वाला, बाकी सारे एपिसोड नीचे में मिल जाएंगे लिंक, तो जाके चेक कर लो, देख लो कैसा है, कहाँ कहाँ घूमे थे, लाइन से देखना। अगर आपको घूमना है, कहाँ कहाँ मस्ती करना है, आठ हज़ार में पूरा पैकेज आपको दिखा दिया। चलो ठीक है, अच्छा लगा तो लाइक कर दो, जल्दी सब्सक्राइब कर दो, ठीक है। और कमेंट करके बता दो यार, अच्छा लगा तो अच्छा लगा बोलना, और बुरा लगा तो बुरा, और कुछ पूछना है तो जरूर कमेंट करके बताओ, जवाब देगा आपका भाई।
अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और।